हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं exercise 8.3 का क्वेश्चन नंबर 8 देखते हैं क्या है। Find the amount and compound interest on rupees 10,000 for one and half year at 10% per annum compounded half yearly. उसने क्या कहा है कि हमने अमाउंट फाइंड आउट करना है और कंपाउंड इंटरेस्ट फाइंड आउट करना है on 10,000 rupees for one and half year. Time दे दिया हमें वन एंड हाफ ईयर, रेट जो है 10% है और साथ में हमें बताया है कि कंपाउंडेड हाफ ईयरली मतलब जो पे करना है ब्याज, मतलब इंटरेस्ट पे करना है वो आफ्टर 6 मंथ करना है, सिक्स सिक्स मंथ के पेयर में। Would this interest be more than the interest he would get it was compounded annually? क्या यह हाफ ईयरली जो इंटरेस्ट है वो ज़्यादा होगा अगर मान लिया ब्याज जो है इंटरेस्ट जो है वो क्या हो कंपाउंडेड एनुअली हो उससे। मतलब एक बार तो हमने कंपाउंडेड हाफ ईयरली निकालना है, एक बार कंपाउंडेड एनुअली फाइंड आउट करना है, मतलब पूरे ईयर का, ठीक है। तो हमने ये बताना है कि हाफ ईयरली ज़्यादा होगा या नहीं होगा, ये चीज़ हमने देखनी है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं अपना प्रिंसिपल जो है वो क्या है, 10,000 रुपीज लिख लिया हमने। रेट जो है वो क्या है 10% और टाइम जो है वो क्या है हमारा वन एंड हाफ ईयर। अब यहाँ पे कंपाउंडेड हाफ ईयरली बोला है, हाफ ईयरली बोलते ही हमें पता लग गया कि 6 मंथ के बाद हमें इंटरेस्ट पे करना होता है। तो रेट क्या हो जाती है हमारी, हाफ हो जाती है, 10% का हाफ क्या हो जाएगा हमारा 5%। और टाइम क्या हो जाता है हमारा डबल हो जाता है, वन एंड हाफ है तो यहाँ पे कितने स्लॉट बन जाएंगे हमारे, 3 slot, 3 half year. One and half year के अंदर कितने सिक्स सिक्स मंथ के स्लॉट बन जाएंगे हमारे, 3 स्लॉट्स। तो यहाँ पे वैल्यूज आ गई हमारी। अब हमने क्या निकालना है, अमाउंट। तो अमाउंट is equal to क्या होता है, principal into 1 plus R by hundred power T. Value put करते हैं, अमाउंट इक्वल टू प्रिंसिपल है हमारा 10,000, 1 प्लस रेट है हमारी 5%, 5 बाई हंड्रेड, टाइम है हमारा 3। इसको कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अमाउंट is equal to क्या आ जाएगा, 10,000 मल्टीप्लाई फाइव वन जा फाइव, यहाँ पे आ गया ट्वेंटी, ट्वेंटी वन जा ट्वेंटी और वन, ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी इसकी पावर 3, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। तो अमाउंट is equal to क्या आ गया, 10,000 मल्टीप्लाई twenty one by twenty multiply twenty one by twenty और मल्टीप्लाई ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी, क्योंकि ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी क्या है, 3 टाइम्स, तो 3 टाइम्स हमने मल्टीप्लाई कर दिया। 0 0 0, 3 जीरोज, 3 0 कैंसिल आउट, 2 1 जा 2, 2 5 जा 10। इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो अमाउंट जो आ जाएगा वो क्या आ जाएगा, 21 की 21 की 21 की मल्टीप्लाई करेंगे और फिर 5 की, और उस वैल्यू को क्या करेंगे, 2 2 जा 4 से डिवाइड। तो आफ्टर सिंप्लीफिकेशन जो वैल्यू आ जाएगी हमारे पास क्या आ जाएगी, 11,576 रुपीज 25 पैसे।
ये वैल्यू आ गई हमारे पास अमाउंट। अब अमाउंट तो आ गया हमारे पास, और साथ में क्या करना है हमें, कंपाउंड इंटरेस्ट और फाइंड आउट करना है। स्टेटमेंट में गिवन है अमाउंट फाइंड आउट करो और कंपाउंड इंटरेस्ट। अब कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकलता है हमारा, अमाउंट में से प्रिंसिपल वैल्यू को सब्ट्रैक्ट कर देते हैं। अमाउंट कितना है हमारा 11,576.25 माइनस में क्या था 10,000 को सब्ट्रैक्ट कर लेते हैं, वैल्यू आ जाएगी हमारे पास 1576.25 रुपीज। ये आ गई हमारे पास इंटरेस्ट अगर हम कंपाउंडेड हाफ ईयरली हो तो। अब हमने क्या देखना है, would this interest be more, क्या यह इंटरेस्ट ज़्यादा होगा if the interest he would get it was compounded annually, अगर इंटरेस्ट उनको उसको एनुअली मिला हो तो उससे ये ज़्यादा होगा या नहीं होगा, तो वो देखते हैं। अब एनुअली फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा, प्रिंसिपल तो 10,000 ही रहेगा, रेट जो होगी वो 10% ही रहेगी। अब अब हाफ ईयरली नहीं बोला है, कंप्लीटली एनुअली बोला है, तो उसको सेम रखेंगे। और टाइम जो है हमारा क्या हो जाएगा, वन एंड हाफ ईयर है, तो इसको क्या लिख देंगे हम, वन प्लस में हाफ ईयर, मीन्स एक बार फर्स्ट ईयर का निकाल लेंगे और फिर जो हमारा अमाउंट आ जाएगा उस पर हाफ ईयर का और इंटरेस्ट निकाल लेंगे, दोनों को ऐड कर देंगे, टोटल आ जाएगा हमारे पास। चलिए देखते हैं कैसे निकाल लेंगे। तो amount is equal to, formula मैं दोबारा नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि ये फॉर्मूला है। प्रिंसिपल क्या हमारा 10,000, वन प्लस रेट क्या है 10%, टेन बाई हंड्रेड, और पहले फर्स्ट ईयर के लिए निकाल रहे हैं तो 1। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, 10,000 मल्टीप्लाई जीरो से जीरो कैंसिल, टेन वन जा वन टेन और वन इलेवन बाई टेन, जीरो से जीरो कैंसिल, इलेवन की और थाउजेंड की मल्टीप्लाई करते हैं तो 11,000 रुपीज आ गया हमारा। एक ईयर के अंदर कितने रुपए हो गए हमारे 11,000। उसके बाद हमने हाफ ईयर का और निकालना है, हाफ ईयर के लिए लिखेंगे 4 हाफ ईयर। अब यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला लगा लेते हैं। इंटरेस्ट क्या हो जाएगा यहाँ पे, अब रुपए कितने हो गए हमारे एक साल के बाद 11,000, मल्टीप्लाई रेट क्या है हमारी 10 और ईयर मतलब हाफ ईयर, और डिवाइडेड बाय क्या होता है हमारा 100। टू जीरो से two zero cancel out, two one जा टू, टू फाइव जा टेन, फाइव की मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या आ गया 550 रुपीज, मतलब हाफ ईयर में 550 रुपीज और हो जाएंगे। अब टोटल अमाउंट क्या हो गया यहाँ पे, टोटल अमाउंट फर्स्ट ईयर के लिए तो था हमारा 11,000 प्लस में 550 रुपीज और हमारा इंटरेस्ट हो गया, तो वन एंड हाफ में कितना हो गया हमारा 11,550 रुपीज। ठीक है, अब ये आ गया हमारे पास। अब हमने देखना है इसमें कंपाउंड इंटरेस्ट कितना बना हमारा, तो compound interest is equal to क्या होगा 11,550 माइनस क्या कर देंगे प्रिंसिपल कितना था 10,000, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा हमारा 1550 रुपीज।
कितना आ गया? 1550 रुपीज़। तो देखो यहाँ पे जब हाफ ईयरली था तो हमारा इंटरेस्ट आया था 1576.25, यहाँ पे आया 1550, तो ये वाली क्या है हमारी ज़्यादा वैल्यू है इससे, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, yes half yearly, half yearly interest is more, is more, कि हाफ ईयरली इंटरेस्ट जो है वो क्या होगा, ज़्यादा होगा। यही चीज़ हमने निकालनी थी। आई होप ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। कोई डाउट अगर आपको लगता है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, अदरवाइज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you students for watching this video. Thanks.